IPL 2023 शुरू होने वाला है। इसी बीच BCCI ने इस टूर्नामेंट से जुड़े कई नियम बदल दिए हैं। इस सीजन Impact Player का नियम भी लाया गया है। इसके साथ ही toss से जुड़े एक नियम में भी बदलाव किया गया है। पहले टीम के कैप्टन्स को toss से पहले प्लेइंग 11 की घोषणा करनी होती थी, अब ऐसा नहीं होगा। अब कैप्टन toss के बाद प्लेइंग 11 की जानकारी देंगे। इससे toss का इंपैक्ट कम होगा। कौन से नए नियम लागू किए गए हैं, एक एक कर डिटेल में समझाते हैं। किसी भी मैच में toss के वक्त टीम के कप्तान अपने प्लेइंग 11 के साथ साथ चार सब्स्टिट्यूट्स के नाम भी बताएँगे। इन चार में से एक प्लेयर को Impact Player के तौर पर यूज किया जा सकता है। ये प्लेयर पहले 11 प्लेयर्स में से किसी की भी जगह ले सकता है, लेकिन ये काम सिर्फ दोनों पारियों के चौदहवें ओवर तक ही किया जा सकता है, उसके बाद नहीं। चौदहवें ओवर तक अगर कोई Impact Player आता है तो वो गेंदबाजी में चार ओवर का पूरा कोटा या फिर पूरी बैटिंग कर सकता है। साथ ही ये प्लेयर जिस खिलाड़ी को रिप्लेस करता है उसके मैच के रोल से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उदाहरण के लिए एक बॉलर ने चौदह ओवर खत्म होने से पहले तीन ओवर बॉलिंग की है, उसके बाद उसकी जगह Impact Player लेता है। ऐसे में ये बॉलर अपने चार ओवर का कोटा पूरा कर सकता है। ऐसा ही बैट्समैन के साथ भी है। अगर कोई बैट्समैन आउट हो गया है और Impact Player उसकी जगह ले रहा है तो भी वो बैटिंग कर पाएगा। यानी आंद्रे रसल जैसे प्लेयर्स अगर प्लेइंग 11 में नहीं है तो भी मैच के दौरान टीम में शामिल किए जा सकते हैं और मैच का रुख बदल सकते हैं। हर टीम को 11 नहीं 15 प्लेयर्स और उन सबकी स्ट्रेंथ के मुताबिक तैयारी करनी होगी। फैंस के लिए भी मजा बढ़ना तय है। इस नियम से टैक्टिक्स में भी काफी दिलचस्प चीजें देखने को मिल सकती हैं। toss के दौरान प्लेइंग 11 की घोषणा करने में एक बदलाव किया जा सकता है। पहले टीम के कैप्टन से एक टीम लिस्ट लेकर toss करने आते थे और toss से पहले एक दूसरे को टीम लिस्ट दे देते थे। इससे टीम्स लॉक हो जाती थी। पर अब ऐसा नहीं होगा। अब कैप्टन दो टीम लिस्ट लेकर आएँगे और toss के बाद दोनों में से कोई एक लिस्ट जमा करेंगे। इससे Impact Player वाले रूल में भी सहूलियत होगी। इससे पहले ये नियम SA20 यानी कि South Africa T twenty league में लागू किया गया था। ये प्रावधान toss का इंपैक्ट कम करने के लिए किया गया था। इससे फर्क भी देखने को मिला। toss जीतने वाली टीम्स ने 15 मैच जीते, वहीं हारने वाली टीम ने 16 मैच जीते थे, यानी मामला लगभग बराबर का था। IPL 2019 में आखिरी बार ये टूर्नामेंट होम अवे फॉर्मेट में खेला गया था। उस सीजन toss का बहुत इंपैक्ट देखने को मिला था। मसलन toss जीतने वाली टीम ने 34 मैच जीते थे और हारने वाली ने 23। toss जीतने से अब भी मैच पर फर्क नहीं पड़ेगा, पर toss जीतो मैच जीतो वाली श्योरिटी खत्म हो जाएगी। इसे टीम toss को देखते हुए एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज या बॉलर खिलाना चाहे तो आखिरी मोमेंट पर ऐसा कर सकेगी। और क्या बदलाव किए गए हैं ये भी बताते हैं। समय सीमा में पूरा नहीं किए गए हर ओवर के लिए 30 यार्ड सर्कल के बाहर केवल चार फील्डर्स लगाने होंगे। विकेट कीपर की अनफेयर मूवमेंट पर डेड बॉल और पाँच पेनल्टी रन दिए जाएँगे। किसी भी फील्डर के अनफेयर मूवमेंट पर डेड बॉल और पाँच पेनल्टी रन दिए जाएँगे। अंत में बता दें कि टूर्नामेंट इकतीस मार्च से शुरू हो रहा है। पहला मैच चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच खेला जाएगा। ये मैच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है पुनीत ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।